मैं आपके लिए लेके आ गया हूँ फिर से 10 ऐसे वर्ड जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे। SSC प्रिपरेशन में जो भी वर्ड पूछे हैं आज तक के, उनमें से मैं वर्ड लेके आ रहा हूँ और ये तरीका जो आपको बहुत अच्छा लगेगा, ये वो वाला तरीका। देखिए एंटोमोलॉजी यानी कीट विज्ञान। अब इनमें से कीट विज्ञान कौन से वाले का है उनको हमें मिलाना है, तो इसका आंसर क्या होगा अकॉर्डिंग टू you, ठीक है। अब मैं आपको कुछ थोड़ा बहुत बता देता हूँ। जैसे इंसेंट्री सिटी, यहाँ पर सिटी, यहाँ पर इसको मैं ब्लैक कलर से ही थोड़ा सा बढ़िया तरीके से इसको सेट कर देता हूँ। यहाँ पर ये इंसेंट्री सिटी, यहाँ पर इंसेंट्री सिटी लिखा हुआ है, ये होता है सन की पागलपन टाइप का, ठीक है। तो इनमें से हमें कोई पागलपन की डेफिनेशन दे रहा होगा वो इंसेंट्रिक होगा, ओके। उसके बाद आता है एनाटॉमी। एनाटॉमी का मतलब क्या होता है? एनाटॉमी जो होता है वो एक प्रकार से शारीरिक विज्ञान को कहते हैं, शारीरिक स्ट्रक्चर जो बताता है, ठीक है। तो ये भी देखें। डिकोटॉमी, डिकोटॉमी का मतलब होता है जो दो भागों में, दो पार्ट में डिवाइड करता हो, जैसे जीव और प्राणी जो होते हैं उनको दो भागों में डिवाइड कर रहा हो। एपिटॉप का मतलब क्या होता है? और इससे आप वीडियो को बीच में छोड़ के ना जाएं और वीडियो को लाइक भी कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कीजिए, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है। और मैं आपको वर्ड पावर के अंदर एकदम से बढ़िया बनाने के लिए कोशिश करूँगा और वोकैबुलरी जो क्लास है वो पूरी तरह से अच्छी वाली मिलेगी आपको, आपको भी अच्छा लगेगा कि वोकैबुलरी की क्लास आपको डेली अगर मिलती रहे, अगर आप देखते हैं तो आपको बहुत अच्छे अच्छे वाले वर्ड जो एग्जाम में पूछे जाते हैं वो क्लियर करवा दी जाएंगे। डिकोटॉमी का मतलब दो भागों में डिवाइड करने वाला, अब कहीं ना कहीं इसमें टू पार्ट्स में डिवाइड करने वाला होगा। एपिटोम का मतलब होता है जो सारांश या फिर संकेत या फिर कोई स्मारक जिसको कहते हैं, सारांश का भी मतलब समरी, समरी टाइप का जो होता है वो एपिटोम होता है। इनमें से कौन सा होगा वो आपको मिलाना है। फिलोलॉजी, फिलोलॉजी का मतलब भाषा विज्ञान से रिलेटेड, जो भाषा से रिलेटेड वर्ड होगा वो इससे मिलाना है। सीमेंटिक्स, सीमेंटिक्स का मतलब होता है जो अर्थ विज्ञान यानी मीनिंग, जो जिसका अर्थ विज्ञान यानी मीनिंग वाला जो होगा वो इससे मिलाना है। सोशलॉजी, सोशलॉजी का मतलब क्या होता है? सोशलॉजी, सोशियोलॉजी का मतलब होता है यानी समाजशास्त्र। अब समाजशास्त्र से रिलेटेड होगा वो इससे मिलाना है। एप्रो, एफ्रोडियाजाक, एफ्रोडियाजाक का मतलब होता है जो ज़्यादा कॉजेज ऑफ सेक्सुअल अराउजल, मतलब जिसमें कामुकता ज़्यादा बढ़ जाए उसको कहते हैं एफ्रोडियाजाक। और फिलैंथ्रोपी, फिलैंथ्रोपी ये तो आप अच्छे से जानते ही हैं, ठीक है। ये जो बचेगा वो हो जाएगा, यानी कि जो आ, मानवता के लिए काम करे इस तरह का जो होता है वो फिलैंथ्रोपी होता है। तो नाउ मैं आपके सामने जो है वन बाई वन फिर ये क्या हो जाएगा, कीट विज्ञान से रिलेटेड, ये इंसान से पागलपन से रिलेटेड, ये आपका शारीरिक से रिलेटेड, ये दो भागों में डिवाइड करने से रिलेटेड, ये इपिटोम का मतलब सारांश, फिलोसॉफी भाषा विज्ञान से रिलेटेड, ये अर्थ विज्ञान से रिलेटेड, ये समाज शास्त्र से रिलेटेड, और ये सेक्सुअल डिजायर को जो ज़्यादा बढ़ा देता है, कामुकता ज़्यादा बढ़ा देता है, उससे रिलेटेड फिलैंथ्रोपी जो मानव कल्याण के लिए जो काम करता है, ठीक है वो।
और चलो देखते हैं ये फिजिकल स्ट्रक्चर, और फिजिकल स्ट्रक्चर को कौन बताएगा? एनाटॉमी। एनाटॉमी के अंदर फिजिकल स्ट्रक्चर की बातें होगी। अब लगा कैसा, ठीक है। फिर आता है आपका एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी क्या होता है? कीट विज्ञान होता है। ये क्या? Summary representation of the wall. Summary, summary यानी सारांश। सारांश किसमें बताएगा? सारांश, सारांश, सारांश। इपिटॉम, इपिटॉम का मतलब होता है सारांश। चलो चलते हैं इसके पास, ये मिला है एपिटॉम से, ठीक है। Epitome summary represented of the wall, ठीक है, जो सारे के सारे चीज़ का सारांश होता है वो होता है एपिटॉम, ठीक है। उसके बाद हमारे पास वर्ड है science of the meaning and effect of the word, यानी कि मीनिंग इसका क्या होगा, उसकी स्टडी करना, उसकी साइंस क्या होगी, उसकी विज्ञान क्या होगा, उस वर्ड का क्या प्रभाव पड़ता है, क्या अर्थ निकलता है, वो होता है सिमेंटिक्स। सिमेंटिक्स क्या होता है? वर्ड का क्या इफेक्ट पड़ता है किसी चीज़ पे, ठीक है, अर्थ विज्ञान जिसको कहते हैं, science of meaning and effect of word, ये हो गया सिमेंटिक्स। अच्छा, उसके बाद आता है लिंग्विस्ट्स, लिंग्विस्टिक्स। लिंग्विस्टिक क्या होता है? भाषा विशेषज्ञ जिसको कहते हैं। भाषा से रिलेटेड कौन सा है? फिलोलॉजी। फिलोलॉजी का मतलब हो गया भाषा विशेषज्ञ, तो ये मिला देते हैं इससे, ये लॉजी इससे मिला दिया। अब क्या आ गया? Science dealing with insect. Science dealing with insect यानी कीट विज्ञान किसे कहते हैं? कीट विज्ञान के लिए आ जाएगा एंटोमोलॉजी। एंटोमोलॉजी हो जाएगा आपका। ये लीजिए, ये इससे मिला देते हैं भाई, ये इससे मिला दिया मैंने, ठीक है। उसके बाद आपको पता लगाना है ये क्या है, science of social structure and custom. Custom रिवाज वगैरह जो स्ट्रक्चर सोशल है, रीति रिवाजों का जो अध्ययन करता है समाज शास्त्र, ये ला आपके जस्ट पास में ही बैठा है समाज शास्त्र से रिलेटेड। अब चैरिटेबल वर्क्स कौन से होते हैं? जो फिलेंथ्रोपी वाले जो होते हैं, जो मानव कल्याण के लिए वर्क करता है, ये रहे आपकी ये वो चैरिटेबल वर्क्स, फिलेंथ्रोपी। उसके बाद आता है that which cause sexual arousal. So इसके लिए आपके पास ये वर्ड रहा एप्रोडियाजाक। एप्रोडियाजाक इसको ऐसे ही पढ़ा जाता है, तो ये आपका जस्ट पास में ही है, आसान है, ये मिला दिया। अब क्या स्ट्रेंजनेस एंड ऑडनेस, अजीबोगरीब एंड ऑडनेस, अजीबोगरीब ये होता है विचित्र जिसको कहते हैं। अनकन्वेंशनलिटी, अनकन्वेंशन मतलब असुविधाजनक टाइप का, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, ये कौन सा है, विचित्र टाइप का कौन सा है, ये सन की है, पागलपन टाइप, तो ये इसको भी मिला देते हैं हम यहाँ से, ये मिला दिया। Okay, now condition of state of being split into two parts, दो भागों में डिवाइड करने वाला। अब ये तो आपका कौन सा बच गया, देखो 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 कौन सा बच गया, डिकोटॉमी। डिकोटॉमी ही आपका क्या होता है, वो आपका जो दो भागों में डिवाइड करता है। एक्चुअल में क्या है कि ये वाला तरीका आपको अच्छा लगेगा, और साथ में आप देखिए कि क्या वीडियो को एक बार फिर से देखिए और देखिए कि क्या इसका स्ट्रक्चर, फिजिकल स्ट्रक्चर को क्या दिया, एनाटॉमी, ठीक है, एनाटॉमी और summary representation of the wall, इसको क्या कहेंगे, इसको सीधा आप एक्सप्लेन करने की कोशिश कीजिए। Summary representation of the walls, इसको क्या कहेंगे, इसको क्या कहेंगे, इनमें से कौन सा था वो जो समरी बताता है, क्या है वो, इपिटॉम। इपिटॉम क्या है, इपिटॉम। इसको सीधा आप किताब में लिख के अगर ऐसा करोगे तो आपको ये भी वर्ड याद हो जाएंगे और कुछ इंग्लिश के टच में भी रहोगे, ठीक है। उसके बाद आता है next, science of the meaning and effect of the words, ये क्या हो जाएगा, सिमेंटिक्स। क्या हो जाएगा, सिमेंटिक्स।
ठीक है। उसके बाद आता है लिंग्विस्ट यानी कि फिलोलॉजी, फिलोलॉजी। उसके बाद आता है साइंस डीलिंग विद इंसेक्ट, ये क्या हो गया? एंटोमोलॉजी। सब दोबारा इसके बता, अरे इधर से भी देखो, इधर से भी देखो, जितना ज़्यादा इन वर्ड्स के साथ टाइम स्पेंड करोगे उतना ज़्यादा सीखने को मिलेगा। Science of social structures and custom, ये क्या? सोशियोलॉजी, ठीक है, सोशियोलॉजी। और ये चैरिटेबल वर्क्स कौन से हैं? फिलेंथ्रोपी। ये क्या? सेक्सुअल अराउजल्स कौन से है? एफ्रोडियासियाक। और स्ट्रेंजनेस नोडनेस किसमें आते हैं? इंसेंट्रिसिटी। और ये कंडीशन, दशा, स्टेट, स्थिति of the being split into two part, दो भागों में चिरने वाला, बताने वाला, ये क्या हो जाएगा दो भागों में? डिकोटॉमी, ठीक है। ये मैंने एक पोस्ट भी डाला था और उसमें भी मैंने पूछा था। सो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छे से आपने भी इसका एंजॉय किया है। और इस गेम प्ले के साथ आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और आपको अगर इसी तरह का नेक्स्ट एक दो पार्ट और चाहिए तो कृपया करके मुझे एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइए, फिर मेरे को अच्छा लगेगा। और प्लीज़ वीडियो को जो है वो लाइक ज़रूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना। आई होप कि आप इसको सब्सक्राइब करेंगे और मेरा जो कॉन्फिडेंस है वो और ज़्यादा बढ़ाएंगे। आपके लिए मैं, अ, स्टडी से, अ, स्टडी के अलावा जो है मोटिवेशनल वीडियो भी लेके आ जाऊंगा, लेकिन वीडियो बनाने के सामने का जो कॉन्फिडेंस है वो धीरे धीरे आएगा, अगर आप बढ़ाओ तो आ जाएगा, ठीक है। Thank you very much. I hope you will subscribe the channels and like my video. Thank you very much.